नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका JJN News की एक और खास खबर में। विश्व प्रसिद्ध जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के ढेला रेंज में कार्यरत रेंज अधिकारी की ओर से महिला वन दरोगा से छेड़छाड़ के आरोप में रेंज अधिकारी को वन विभाग के उच्च अधिकारियों की ओर से प्रथम दृष्टया दोषी पाए जाने पर निलंबित कर दिया गया है। प्रमुख वन संरक्षक ने इसको लेकर आदेश भी जारी किए हैं। बता दें कि 29 मार्च को एक महिला वन दरोगा की ओर से कॉर्बेट पार्क के ढेला रेंज के रेंज अधिकारी पर छेड़छाड़ करने का आरोप लगाते हुए इसकी शिकायत कॉर्बेट पार्क के डायरेक्टर डॉक्टर धीरज पांडे के साथ ही कालागढ़ टाइगर रिजर्व की एसडीओ शालिनी जोशी से की थी। वहीं इस मामले में प्रमुख वन संरक्षक ने प्रथम दृष्टया ढेला रेंज के रेंज अधिकारी को दोषी पाते हुए निलंबित करने की कार्रवाई की है। इसके साथ ही रेंज अधिकारी को कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के अंतर्गत पड़ने वाले कालागढ़ टाइगर रिजर्व में अटैच करने की कार्रवाई भी की गई है। वहीं इस मामले में डिप्टी डायरेक्टर दिगांत नायक ने कहा कि इसमें अभी जांच गतिमान है।
ट्वेंटी एट्थ को हम ट्वेंटी नाइन्थ को हमको एक अ, हमारे फॉरेस्टर से एक अ, ये मिला था कंप्लेंट मिला था कि उनके अभद्रता से काम कार्रवाई हुई है उनके साथ तो उसको देखते हुए हमने आईसीसी कमेटी गठित किया था और जब जांच चल ही रही है और प्रथम दृष्टि देखते हुए ऑफिसर के आदेश पे उनको निलंबित किया गया है और उनको अभी
वहीं दूसरी ओर विश्व प्रसिद्ध जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के कालागढ़ रेंज में स्थित हाथीशाला में लंबे समय से बीमार चल रहे मादा हाथी के बच्चे ने उपचार के दौरान दम तोड़ दिया। बता दें कि हाथी के बच्चे की उम्र तेईस माह पाँच दिन बताई जा रही है। कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के मीडिया सेल ने जानकारी देते हुए बताया कि मादा हाथी के बच्चे का लंबे समय से कालागढ़ हाथीशाला में उपचार डॉक्टर दुष्यंत शर्मा, वरिष्ठ पशु चिकित्सा अधिकारी की देखरेख में किया जा रहा था। काफी प्रयत्न के बाद भी उसे नहीं बचाया जा सका। उसकी मौत की सूचना उच्च अधिकारियों को दी गई। शुक्रवार को विभागीय अधिकारियों की उपस्थिति में निर्धारित नियमानुसार हाथी के बच्चे का शव विच्छेदन करवाया गया। इस दौरान शव विच्छेदन के दौरान कॉर्बेट पार्क के director doctor Dheeraj Pandey, Corbett tiger के वरिष्ठ पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर दुष्यंत समेत कई अधिकारी मौजूद रहे।
लगभग दो साल की एक हथनी थी काफ एलिफेंट थी जो कालागढ़ टाइगर कालागढ़ हमारे एलिफेंट कैंप में स्थित थी। उसका लगभग चार पाँच महीने से उसका इलाज चल रही थी क्योंकि उसका चिकित्सा चल रही थी क्योंकि उसका हेल्थ ठीक तरीके से इम्प्रूव नहीं हो रहा था और लास्ट नाइट उसका हेल्थ और डिटेरिएट हुआ और उसके साथ ही उसका मौत हुआ।
अभी के लिए इस खास खबर में सिर्फ इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ। नमस्कार।